हेलो दोस्तों, मैं विकास अपने यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे वो केवल एक स्टॉक नहीं है, ये आपको एक लाइफ लेसन भी देगा। जब हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं और कोई मार्केट लीडर स्टॉक 20, 30 या 40 परसेंट गिर जाता है तो हमें ये एक अच्छा बाइंग करने का मौका नज़र आता है, पर क्या ये एक सही तरीका है? चलो हम आज के स्टॉक के जरिए इसे समझते हैं। मैंने अपनी वीडियोज़ में बताया है कि हमें किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले तीन चीज़ें ज़रूर देखनी चाहिए। सबसे पहले कंपनी का बिजनेस, फिर बैलेंस शीट और लास्ट में मैनेजमेंट। लेकिन एग्जिट करने के बारे में कोई नहीं बताता। कई लोग स्टॉक प्राइस में स्टॉप लॉस लगाकर एग्जिट ले लेते हैं, पर आपने कई बार देखा होगा कि बिना किसी रीजन के स्टॉक प्राइस नीचे चला जाता है। मैं अपनी बात करूं तो मैं इन्वेस्ट और एग्जिट दोनों करते समय स्टॉक प्राइस को ना के बराबर या बहुत कम इंपॉर्टेंस देता हूं। इन्वेस्ट का तो आपको पता है, लेकिन एग्जिट में भी बिजनेस, बैलेंस शीट और मैनेजमेंट को ही देखना सबसे ज़रूरी है। आपको कहीं भी दिक्कत लगे तो बिना सोचे एग्जिट कर लें। और अगर कोई स्टॉक इन तीन चीज़ों में दिक्कत के कारण डिस्काउंट पर मिल रहा है तो उसमें एक भी रुपया ना लगाएं। तो हम बात कर रहे हैं Vakrangee Ltd की। किसी टाइम पर ये पाँच सौ रुपये पर ट्रेड करता था और मार्केट लीडर भी था, फिर अचानक सब बदल गया। ये पाँच सौ रुपये से गिरकर कुछ ही टाइम में दो सौ रुपये तक आ गया। लोगों को लगा कि ये एक अच्छा बाइंग करने का मौका है। फिर ये और गिरकर आज सत्रह रुपये पर आ गया है और आज भी लोगों को लग रहा है कि अब फिर से मौका है बाइंग करने का। तो चलो हम Vakrangee Ltd के बारे में डिटेल में चर्चा करते हैं। Vakrangee Ltd की शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे में दिनेश नंदवाना ने की। ये एक फिनटेक कंपनी है। Vakrangee Ltd ने गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स पर काम करना स्टार्ट किया। इन्होंने वोटिंग सॉफ्टवेयर बनाकर अपनी एक अलग पहचान बना ली। जब बात हो सभी गवर्नमेंट ऑफिसेज को टेक और सॉफ्टवेयर के द्वारा डिजिटल बनाने की, तो Vakrangee ने यहाँ एक अहम रोल अदा किया। Vakrangee ने सभी गवर्नमेंट दस्तावेजों को हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी बनाकर ऑनलाइन अवेलेबल करवाया। साथ ही ये इससे एक तगड़ा रेवेन्यू भी कमा रहे थे। इसके बाद इन्होंने रूरल और अर्बन इलाकों में Vakrangee केंद्र और ई सहायता केंद्र बनाकर लोगों को सर्विस देना स्टार्ट किया। ये आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासपोर्ट जैसी सेवाएं देते थे। साथ ही ये इन केंद्रों के द्वारा गोल्ड और इंश्योरेंस पॉलिसी भी बेच रहे थे। इन्हीं की वेबसाइट के अकॉर्डिंग 2016-17 आते आते इन्होंने चालीस हज़ार प्लस ई सेवा केंद्र खोल लिए। तो अब तक तो सब सही चल रहा था। कंपनी के पास उन्नीस सौ करोड़ का अच्छा खासा रिजर्व भी था। 2018 आते आते इन्होंने चार सौ सत्तावन रुपये का ऑल टाइम हाई टच किया। फिर कुछ ऐसा हुआ कि Vakrangee Ltd के बुरे दिन स्टार्ट हो गए। मई 2018 में मुंबई मिरर अखबार में एक खबर पब्लिश हुई जिसमें Vakrangee Ltd पर प्राइस मैनिपुलेशन के आरोप लगे और सेबी इन्वेस्टिगेशन का भी खुलासा हुआ, जिसमें बताया गया कि 22 लोग, जिनमें से कुछ मैनेजमेंट से भी जुड़े हैं, वो Vakrangee Ltd के शेयर भारी वॉल्यूम में बाय और सेल कर रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन अभी चल ही रही थी कि Vakrangee Ltd के मैनेजमेंट ने भारी इन्वेस्टमेंट पीसी ज्वेलर्स में की, लेकिन ये डिसीजन इन्वेस्टर की रजामंदी के बगैर लिया गया था। बहुत सारे इन्वेस्टर्स को ये पसंद नहीं आया। बाद में ये फैसला हुआ कि Vakrangee Ltd अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड के रूप में बारह सौ करोड़ रुपए दे दे। अभी सब गड़बड़ी चल रहा था। इसी के साथ एक बड़ी खबर और आ गई। प्राइस वाटर हाउस, जो इनका एक ऑडिटर है, उन्होंने इनकी बुक्स में कुछ गड़बड़ फाइंड आउट की। जब मैनेजमेंट की तरफ से कोई क्लेरिफिकेशन नहीं दी गई तो ऑडिटर ने इसकी कंप्लेन कॉर्पोरेट फाइनेंस मिनिस्ट्री में कर दी।
इसके बाद इसका शेयर प्राइस छः महीने में ही 90 परसेंट से ज़्यादा करेक्ट हो गया। आज ये सत्रह रुपये के आसपास चल रहा है। साथ ही आगे इसके बढ़ने की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही है। बहुत सारे लोग 200-300 रुपये के रेट पर भी करेक्शन सोचकर घुसे होंगे, वो आज तक रो रहे हैं। आप सत्रह के भाव पर घुसने का सोच रहे हो, आप भी आगे चलकर रोने वाले हो। तो सीखने वाली बात यह है कि अगर इन तीन कारणों की वजह से, मतलब बिजनेस, बैलेंस शीट और मैनेजमेंट की गड़बड़ के कारण अगर कोई स्टॉक प्राइस करेक्शन पर है तो उसकी तरफ देखना भी नहीं। इसके अलावा अगर ग्लोबल मार्केट में वीकनेस, रॉ मटेरियल के प्राइस में up down, change in management और सेक्टर में वीकनेस, ये सब बहुत मामूली रीजन है। और अगर इन सब के कारण स्टॉक प्राइस करेक्शन पर है तो हम स्टॉक में बाइंग कंसिडर कर सकते हैं। तो अब हम बात करें कि हमें इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। Sidhi baat यह है कि इन्वेस्टमेंट तो छोड़ो, यहाँ ट्रेडिंग करने का भी कोई मतलब नहीं बनता। कब ये लोअर सर्किट लगाना स्टार्ट करेगा आपको पता भी नहीं लगेगा। वैसे भी यहाँ पंगे लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, कंपनी का कोई भी फ्यूचर नहीं है। सिर्फ ऑपरेटर का गेम बचा है, ऑपरेटर प्राइस को अप डाउन करते रहेंगे और आप फंस जाओगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।